साथियों नमस्कार, मैं कुलदीप यादव जयपुर से आपके बीच पुनः भूगोल विषय को लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ, जिसमें अपने पिछली क्लास में जो प्रथम वीडियो था उसमें अपन ने चर्चा की थी केवल अक्षांश के बारे में। अक्षांश क्या है, उसे संदर्भित उसकी विशेषताएं, उनका उपयोग क्या है, उसके बारे में अपनी बातें हुई थी। आज अपन नेक्स्ट अगला टॉपिक शुरुआत करते हैं और दूसरा हेडिंग अपन देशांतर के बारे में। देखिए, देशांतर, लॉन्गिट्यूड। जिस तरीके से अपन ने बात अक्षांश की की थी, अक्षांश रेखाएं पश्चिम से पूर्व विषुवत रेखा के समानांतर रूप में थी, उसी तरीके से देशांतर रेखाएं जब अपन देखते हैं तो ये उत्तर से दक्षिण जो ग्रीनविच रेखा के पूर्व व पश्चिम रूप में खींची गई हैं। इनकी एक बार अपन बेसिक जानकारी की बात करते हैं। देखिए, ये आपके सामने पृथ्वी, पृथ्वी के बीचों बीच उत्तर से दक्षिण और इसको कहा जाता है जीरो डिग्री देशांतर। और इस जीरो डिग्री देशांतर का ही नाम है ग्रीनविच रेखा। ब्रिटेन के लंदन शहर से रॉयल, रॉयल ग्रीनविच वेधशाला से गुजरती है, उसी के आधार पर इसका नामकरण ग्रीनविच रेखा भी किया गया है, या फिर अपने का जीरो डिग्री देशांतर भी कहते हैं। और इसी को ही अपन प्रधान यामोत्तर के नाम से भी जानते हैं। एक तीसरा नाम आपके सामने लिखा है प्रधान यामोत्तर। इन ये लाइनें लंबवत रूप में हैं, वर्टिकल हैं, इसलिए यामोत्तर शब्द का प्रयोग किया है। और जितनी भी देशांतर रेखाओं को जो निर्धारण किया गया है वो इस ग्रीनविच रेखा के सापेक्षिक रूप में किया गया है, इसको आधार मान के किया गया है। तो इस ग्रीनविच रेखा से जहां अपन के इस तरफ का जो दाईं तरफ का भाग है ये है पूर्वी गोलार्ध, और इस तरफ वाला भाग है पश्चिमी गोलार्ध।
जहां अक्षांशों के संदर्भ में विषुवत रेखा पृथ्वी को उत्तरी गोलार्ध व दक्षिणी गोलार्ध के रूप में बांटती है, उसी रूप में ग्रीनविच रेखा पृथ्वी को पूर्वी गोलार्ध व पश्चिमी गोलार्ध के रूप में बांटती है। और जितने भी देशांतर का निर्धारण किया गया है वो इस ग्रीनविच रेखा या प्रधान यामोत्तर या प्रधान मध्याह्न रेखा भी इसको कहा जाता है, या जीरो डिग्री देशांतर जिसको अपने नाम रखा है, इससे पूर्व व पश्चिम की ओर किसी भी स्थान का कोणीय मान है वो उस स्थान का देशांतर कहलाता है। तथा ग्रीनविच रेखा के पूर्व या पश्चिम में एक समान मान वाले स्थानों को मिलाकर उत्तर से दक्षिण की ओर खींची जाने वाली रेखा जिसको नाम दिया जाता है देशांतर रेखा। ये ऊपर की तरफ लिखा आपके सामने ये उत्तर और ये दक्षिण। देखिए अब आप इस ग्रीनविच रेखा के पूर्व में मैं आपके सामने कहा कि ये एक डॉट बनाया और इसका कोण जो पृथ्वी गोल रूप में है तो इस वाले भाग तक पता किया तो यहाँ 30 डिग्री का कोण बनता है, 30 डिग्री का कोण। इसका तात्पर्य इस ए बिंदु का जो मान है वो 30 डिग्री और कौन, कौन सा गोलार्ध है, पूर्वी, इसका मतलब 30 डिग्री पूर्वी देशांतर है, ये स्थान है, ये वहां का देशांतर है। लेकिन 30 डिग्री कोण वाले स्थानों को मिलाकर यदि उत्तर से दक्षिण की ओर लाइन खींचें, ये 30 डिग्री के मैंने आपके सामने ये बिंदु लगा दिए और ये आपके सामने एक, ये इसका तात्पर्य हो गया 30 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा। देशांतर रेखा। देशांतर रेखाएं अर्धवृत्त के रूप में होती हैं। अक्षांश रेखाएं पूर्ण वृत्त के रूप में थी, लेकिन देशांतर रेखाएं अर्धवृत्त के रूप में होती हैं। और एक अर्धवृत्त जो देशांतर है उसके जस्ट अपोजिट विपरीत साइड का जो देशांतर है और वो भी अर्धवृत्त का जो भाग, दोनों मिलकर एक पूर्ण वृत्त का निर्माण करते हैं। अक्षांश पूर्ण वृत्त होते हैं, देशांतर अर्धवृत्त के रूप में होते हैं। ये दोनों की विशेष अंतर के रूप में भी आपको ध्यान रखना है।
तो अपने पहले बात की देशांतर व देशांतर रेखा। तो देशांतर का तात्पर्य ग्रीनविच रेखा के पूर्व या पश्चिम में किसी भी स्थान का कोणीय मान, एंगल, उस स्थान का देशांतर कहलाता है। तथा देशांतर रेखा लॉन्गिट्यूडनल लाइन ग्रीनविच रेखा या प्रधान यामोत्तर या अपन कहीं प्रधान मध्याह्न या ग्रीनविच रेखा के पूर्व या पश्चिम में एक समान मान वाले स्थानों को मिलाकर उत्तर से दक्षिण की ओर खींची जाने वाली रेखा, जिसको अपन नाम देते हैं देशांतर रेखा कहते हैं। तो पहले तो अपन दोनों का अर्थ लिखते हैं, देखिए। देशांतर, देशांतर का क्या अर्थ है? ग्रीनविच या इसी को अपन कहते हैं प्रधान यामोत्तर, या इसी को अपन नाम देते हैं ज़ीरो डिग्री देशांतर या प्रधान मध्याह्न। किसी भी शब्द का अपन प्रयोग करें। ग्रीनविच या प्रधान यामोत्तर के पूर्व या पश्चिम में किसी स्थान का कोणीय मान उस स्थान का उस स्थान का देशांतर कहलाता है। ये अपन ने देशांतर को परिभाषित किया है। ग्रीनविच रेखा के पूर्व या पश्चिम में किसी भी स्थान का कोणीय मान, उस स्थान का एंगल, उस स्थान का देशांतर कहलाता है, लॉन्गिट्यूड कहलाता है। ये तो देशांतर का अर्थ है। अब अपन बात करते हैं देशांतर रेखा की बात करते हैं, क्योंकि जहां देशांतर व देशांतर रेखा दोनों की संख्या से संदर्भित फिर ये एक तरीके का आपके सामने प्रश्न आएगा, तो उसके बारे में फिर आपके सामने चर्चा होगी। तो एक बार अपन देशांतर रेखा के बारे में लिखते हैं।
देशांतर रेखा, लॉन्गिट्यूड लाइन। देखिए इसमें ग्रीनविच रेखा के पूर्व या पश्चिम में, ग्रीनविच रेखा के पूर्व या पश्चिम में, पश्चिम में एक समान मान वाले, मान कह दें या कोण कह दें, एक समान मान वाले स्थानों को को मिलाकर उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण की ओर खींची जाने वाली जाने वाली रेखा देशांतर रेखा कहलाती है, रेखा कहलाती है। तो ये दोनों एक साथ अपने को जानकारी समझ में आई, देशांतर व देशांतर रेखा। ग्रीनविच रेखा के पूर्व व पश्चिम में किसी भी स्थान का कोणीय मान उस स्थान का देशांतर कहलाता है तथा ग्रीनविच रेखा के पूर्व व पश्चिम में किसी भी एक समान मान वाले या एक समान कोण वाले स्थानों को मिलाकर उत्तर से दक्षिण खींची जाने वाली रेखा, जिसको देशांतर रेखा कहते हैं।
ये तो अपने इसके सामान्य अर्थ की बात हुई। अब देखिए इसकी देशांतरों की क्या विशेषताएं हैं, देशांतरों की संख्या कितनी है, देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी है, देशांतरों की प्रकृति कैसे है, देशांतरों का उपयोग क्या है, इसके संदर्भ में अपन विशेषताओं के रूप में इनको देखते हैं। नेक्स्ट, आपके सामने एक डायग्राम है, चित्र नजर आ रहा है और ये चित्र आपको देशांतर रेखाओं को दर्शाने के लिए किया गया है। देखिए इसमें देशांतर रेखाएं, ये ऊपर की तरफ वाला ये बिंदु ये पोल है, ये उत्तरी ध्रुव है, उत्तरी ध्रुव नॉर्थ पोल। ऐसे ही दक्षिण में साउथ पोल है। तो एक पोल को दिखाया है और वहां देशांतर रेखाएं आपको दिख रही होंगी कि इस ध्रुव से देशांतर रेखाएं बाहर की ओर निकल रही हैं, विकृत हो रही हैं, विसर्जित होती हुई हैं, तो ध्रुव के ऊपर सभी मिली हुई हैं। और फिर आप देखें तो ये नीचे की तरफ वाली जो लाइन है, देखिए नीचे वाली ये जो लाइन जो आपके सामने सीधी जो लाइन है, और इसको जो जीरो डिग्री अपने नाम रखा है, जीरो डिग्री देशांतर, और इसी को लिखा है प्राइम मेरिडियन, प्रधान यामोत्तर, और इसी का ही नाम अपन लिखते हैं ग्रीनविच भी, जिसको लिखा था ग्रीनविच, इसी लाइन का नाम है ग्रीनविच रेखा। जैसे पृथ्वी जो गोल रूप में कि नॉर्थ पोल से, उत्तरी ध्रुव से इस रूप में आपके सामने आधा वृत्त बनते हुए, और ये आया अपन कहीं ग्रीनविच रेखा। फिर इसे जस्ट अपोजिट ग्रीनविच से दूसरी तरफ विपरीत रूप में, और ये आधा वृत्त, और ये है 180 डिग्री देशांतर। कहने का तात्पर्य ग्रीनविच रेखा के जस्ट विपरीत तरफ में, विपरीत दिशा के अंदर 180 डिग्री है। और जो आपको ये नजर आ रहा है इसमें देखिए आप, ये पोल से और इस रूप में, और ये लिखा हुआ है 180 डिग्री, तो लिखा है एंटी मेरिडियन ग्रीनविच, विपरीत ग्रीनविच रेखा। ग्रीनविच रेखा के जस्ट अपोजिट का भाग जिसको अपन कहते हैं 180 डिग्री देशांतर। तो जहां अपन ने कहा जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा सामने है, उसे जस्ट अपोजिट 180 डिग्री है।
यानी ग्रीनविच से चल के पूर्व की तरफ 180 है और ग्रीनविच से चल के पश्चिम की तरफ भी 180 है, और 180 और 180 360 देशांतर होते हैं। ये 360 देशांतर और इन्हीं के आधार पे अपन देखते हैं देशांतर रेखाओं का जो निर्धारण हुआ है, जहां अपन ने देखा कि ग्रीनविच से चले 1 2 3 4, 150, 160, 170, 178, 179 और 180। 180 डिग्री जो पूर्वी देशांतर है, पश्चिम की तरफ से आते हैं तो 180 वो पश्चिमी देशांतर, लेकिन वो दोनों एक ही लाइन है। इसका मतलब 180 डिग्री जो देशांतर है वो उभयनिष्ठ है, वो पूर्व की तरफ से भी वही लाइन है और पश्चिम की तरफ से भी वही लाइन है, लेकिन वो लाइन एक ही है। तो ये ध्यान रखना है, 180 और 180 360। और जहां अपन देखें एक डिग्री एक लाइन जो अपन के जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा तो 361, लेकिन 180 वाली लाइन दो न होके एक है, इसलिए एक कम कर दिया तो कितनी होगी 360। तो देशांतर भी 360 हैं, देशांतर रेखाएं भी 360 हैं। देशांतरों की जहां अपन विशेषताओं की एक बार चित्र से समझें, फिर अपने को समझ में आएगा और फिर अपन एक एक को उसको नंबर से अपन लिखेंगे किस रूप में है। देखिए ये मैंने आपके सामने इस वाले भाग को यहाँ लिखा, ये जीरो डिग्री लिख दिया, जिसको अपन कहते हैं भूमध्य रेखा नाम देते हैं, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा। इस विषुवत रेखा से अपन उत्तर का गोलार्ध अपने को स्पष्ट नजर आ रहा है, उत्तरी ध्रुव नॉर्थ पोल तक का भाग, इसलिए अपन उत्तर की बात करते हैं। इस विषुवत रेखा से उत्तर की ओर जाने पर आपको देखो दिख रहा होगा दो देशांतरों की बीच की दूरी, देखिए आप लगातार जैसे जैसे विषुवत रेखा से ध्रुव की तरफ जा रहे हैं वैसे वैसे दो देशांतरों की बीच की दूरी घटती जाती है। ये एक विशेषता है। इसको ऐसा भी कहा जा सकता है, ध्रुव से विषुवत रेखा की तरफ जाने पर दो देशांतरों की बीच की दूरी बढ़ती जाती है, इस रूप में भी इसको कहा जा सकता है। सबसे अधिक यदि अपन के बीच की दूरी है तो वो विषुवत रेखा के पास है, भूमध्य रेखा के पास है। और यहाँ भूमध्य रेखा के पास यदि आप देखेंगे तो ये लगभग जो दूरी होती है भूमध्य रेखा के पास 111.32 किलोमीटर। और यही मैं आपके सामने कहूं और ये मैंने आपके सामने कहा, ये 45 डिग्री उत्तरी अक्षांश है, नॉर्थ है, इस वाले भाग पे जाके लगभग जो बीच की दूरी हो जाती है वो 79 किलोमीटर हो जाती है। और यही आप देखेंगे, और ये मैंने आपके सामने लिख दिया, ये 80 डिग्री, तो यहाँ की दूरी लगभग 19 किलोमीटर हो जाती है। और जो पोल है, ध्रुव है, जिसको अपने बिंदु कहते हैं, यहाँ बीच की दूरी शून्य हो जाती है, जीरो हो जाती है। इसका मतलब विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर, चाहे नॉर्थ पोल हो चाहे साउथ पोल हो, दो देशांतरों की बीच की दूरी घटती जाती है। और सबसे अधिक दूरी विषुवत रेखा के पास और सबसे कम जिसको अपन के ध्रुव पे सभी देशांतर रेखाएं आपस में मिल जाती हैं, तो बीच की दूरी क्या होती है, शून्य होती है, जीरो होती है। तो पहला तो अपने का सभी देशांतर रेखाएं अर्धवृत्त के रूप में खींची जाती हैं, उत्तर से दक्षिण लंबवत रूप में खींची जाती है, जो ग्रीनविच रेखा के सापेक्षिक पूर्व या पश्चिम में होती है। फिर अपने का ग्रीनविच रेखा से, सॉरी, भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण की ओर जाने पर दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी घटती जाती है और सबसे अधिक दूरी भूमध्य रेखा के पास होती है और सबसे कम दूरी ध्रुव के पास होती है। ध्रुव वाले भाग से सभी देशांतर रेखाएं बाहर की ओर निकलती हुई या विसर्जित होती हुई या विकृत होती हुई अपने को नजर आती हैं। कुल देशांतर की संख्या 360 है और देशांतर रेखाओं की भी संख्या 360 है। तो अब अपन इसकी एक एक विशेषता को लिखते हैं। देखिए, देशांतरों की विशेषताएं। एक नंबर, एक नंबर की विशेषता, सभी देशांतर ध्रुव से विसर्जित होती हुई, विसर्जित कह दें, विकृत कह दें, सभी देशांतर रेखाएं, ऐसा लिखें इसको, ध्रुव से विसर्जित या विकृत होती हुई खींची जाती हैं। जिसको ऐसा भी कहा जा सकता है, सभी देशांतर रेखाएं ध्रुव से बाहर की ओर निकलते हुए खींची जाती हैं। और ये भी दिख रहा है आपको, सभी देशांतर रेखाएं ध्रुव पर आपस में मिल जाती हैं। दूसरी विशेषता, सभी देशांतर रेखाएं उत्तर से दक्षिण अर्धवृत्त अर्धवृत्त के रूप में खींची जाती हैं। इधर लिखा हुआ, यानी सभी देशांतर रेखाएं अर्धवृत्त के रूप में उत्तर से दक्षिण के रूप में खींची जाती हैं। नेक्स्ट देखिए तीन नंबर की विशेषता, तीसरी जो विशेषता है देशांतरों के संदर्भ में, देखिए, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी विषुवत रेखा के पास या भूमध्य रेखा कहें, विषुवत रेखा के पास 111.32 किलोमीटर, 45 डिग्री अक्षांशों के पास, चाहे वो उत्तरी अक्षांश हो चाहे वो दक्षिणी अक्षांश हो, उससे कोई फर्क नहीं है। 45 डिग्री उत्तर पर भी यही है और दक्षिण पर भी यही है। 45 डिग्री अक्षांशों के पास 79 किलोमीटर, 80 डिग्री अक्षांशों के पास 19 किलोमीटर व ध्रुवों के पास उत्तरी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव, ध्रुवों के पास बीच की दूरी शून्य होती है, शून्य कह दें या जीरो होती है। इस लाइन से अपने को एक प्रकृति समझ में आई है। आप विषुवत रेखा के पास सबसे ज़्यादा देशांतरों के बीच की दूरी है और ध्रुव की तरफ जाते जाते अपन देखें तो वहाँ बीच की दूरी शून्य हो जाती है, जीरो हो जाती है। जैसा अपने को चित्र में भी नजर आ रहा था कि बीच की दूरी जैसे जैसे अपन जा रहे हैं वैसे वैसे बीच की दूरी घटती हुई जा रही है। तो ये तो अपने एक अलग अलग टर्म के रूप में लिखा है और विशेष रूप से आपको ये ध्यान रखना है आप विषुवत रेखा के पास, तो और विषुवत रेखा के पास कितनी दूरी है, 111.32 किलोमीटर होती है। ध्रुव के पास शून्य यानी जीरो हो जाती है।
इससे ये भी एक निष्कर्ष निकलता है कि विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर बीच की दूरी घटती जाती है, या ध्रुव से विषुवत रेखा की ओर जाने पर दो देशांतरों की बीच की दूरी बढ़ती जाती है। इसको उल्टे रूप में भी लिखा जा सकता है। नेक्स्ट देखिए अगली विशेषता चार नंबर। देखिए चार नंबर की विशेषता, विषुवत रेखा से से ध्रुवों की ओर जाने पर जाने पर देशांतरों की बीच की दूरी की बीच की दूरी घटती जाती है। और ये जानकारी अपना डायग्राम ही दिखा रहा है। आप विषुवत रेखा से ध्रुव की तरफ जा रहे हैं तो बीच की दूरी लगातार घटती हुई जा रही है। और ये भी अपन ने देखा है कि दो देशांतर मिलकर एक पूर्ण वृत्त बनाते हैं, क्योंकि एक देशांतर अर्धवृत्त के रूप में है तो उससे जस्ट विपरीत वाला जो देशांतर अर्धवृत्त का भाग मिलकर एक पूर्ण वृत्त का निर्माण करते हैं। तो नेक्स्ट विशेषता लिखें पांच नंबर पे, दो विपरीत देशांतर मिलकर एक पूर्ण वृत्त बनाते हैं, सर्किल बनाते हैं। क्योंकि एक देशांतर अर्धवृत्त होता है तो उससे जस्ट अपोजिट वाला, ये ध्यान रखें, ऐसा नहीं है कि 30 डिग्री पूरब और इससे जस्ट अपोजिट वाली जब बात करते हैं तो ये ध्यान रखना है इससे विपरीत दिशा के अंदर जो देशांतर आएगा और वो किस रूप में आएगा, विपरीत का आपको ध्यान रखना है 180 में से उसको माइनस कर दें। जब आप कहें 30 डिग्री पूर्वी देशांतर, इसका मतलब 150 डिग्री पश्चिमी देशांतर का जो वृत्त है वो दोनों मिलकर एक पूर्ण वृत्त का निर्माण करेंगे। जैसे 90 डिग्री पूर्वी देशांतर तो 90 डिग्री पश्चिमी देशांतर, दोनों मिलकर एक पूर्ण वृत्त का निर्माण करेंगे। नेक्स्ट, अगली विशेषता, पाँच नंबर की विशेषता लिखी अपन ने, छह नंबर की विशेषता लिखें। खैर, कुल देशांतरों की संख्या 180 पूर्व में और 180 पश्चिम में, टोटल कितने हुए? 360। और एक वृत्त में भी अपन के 360 डिग्री ही बनते हैं। देशांतर का मतलब क्या है? कोणीय मान, एंगल, जो अपन के पूरी पृथ्वी पर जो अपन के 360 डिग्री एक जो सर्किल है गोले के रूप में, जो अपन 360 ही देशांतर होते हैं। नेक्स्ट, अगली विशेषता सात नंबर, कुल देशांतर रेखाओं, ऊपर अपन ने बात की देशांतर की, यहाँ अपन रेखाओं की बात करें, कुल देशांतर रेखाओं की संख्या, रेखाओं की संख्या। अब आप ध्यान दें इस पे, चित्र में देखें, यहाँ से अपने का जीरो, फिर अपने का एक दो तीन चार पाँच इस रूप में, और ये लास्ट में गए तो 150, और ये मैं आपके सामने लिख दिया 179, 179।
एक सौ उनासी। फिर आगे अपन इसके बाद 180, ऐसे अपन पश्चिम की तरफ से चले तो 150 और फिर ये अपन आए एक सौ उनासी। ये ईस्ट पूर्वी देशांतर, ये वेस्ट पश्चिमी देशांतर। इसका मतलब जीरो से एक सौ उनासी पूर्व की तरफ है देशांतर रेखा और जीरो से एक सौ उनासी पश्चिम की तरफ है, और एक 180 डिग्री पूर्व व पश्चिम दोनों की उभयनिष्ठ है तो एक ही रेखा है और एक ग्रीनविच रेखा है। तो एक सौ उनासी, एक सौ उनासी प्लस एक ग्रीनविच रेखा और एक अपन कहें 180 डिग्री देशांतर, तो कितने हुए? 360 होती हैं। इस संख्या बराबर आप लिखना पूर्व में एक सौ उनासी, पश्चिम में एक सौ उनासी, ग्रीनविच एक और 180 डिग्री जो देशांतर है वो भी एक। इसका मतलब टोटल 360। अक्षांश व अक्षांश रेखाओं में अंतर था, लेकिन देशांतर व देशांतर रेखाओं में अंतर नहीं है, दोनों समान ही है। देशांतर भी 360 है और देशांतर रेखाएं भी 360 ही हैं। अब अपन देखिए नेक्स्ट, ये अपने देखा सात नंबर की विशेषता, अब देखिए आठ नंबर की विशेषता। आठ नंबर की विशेषता, दो देशांतर, दो देशांतर रेखाओं के बीच के भाग को गौर कहा जाता है। ऐसा भी कह सकते हैं देशांतर रेखाओं के बीच के भाग को गोर कहा जाता है। जैसे अक्षांशों के बीच के भाग को जोन या कटिबंध कहा गया था, उसी तरीके से देशांतर रेखाओं के बीच के भाग को गोर कहते हैं।
और नेक्स्ट अगली विशेषता देखें नौ नंबर पे, देशांतर रेखाओं का उपयोग, रेखाओं का उपयोग किसी किसी स्थान विशेष स्थान विशेष की स्थिति निर्धारण करने में करने में। और यही लाइन अपन ने अक्षांश के साथ भी जोड़ी थी। किसी स्थान विशेष की स्थिति का निर्धारण सही मायने में अक्षांश और देशांतर दोनों से ही तय हो पाता है। तो यही जानकारी अपन ने लिखा कि किसी स्थान विशेष की स्थिति निर्धारण करने में। इसके अलावा देशांतरों का क्या उपयोग है? क्या अपन ने दो रेखाओं की जो बात कर रहे थे, एक ग्रीनविच और एक 180 डिग्री देशांतर, ये दोनों भी अपने आप में विशेष महत्व रखती हैं। और जो संदर्भित बात आगे आ रही है, स्थिति निर्धारण करने में ग्रीनविच रेखा रेखा विश्व के समय निर्धारण में समय निर्धारण में तथा 180 डिग्री देशांतर। 180 डिग्री देशांतर विश्व में तिथि या फिर जिसको अपन नाम देते हैं दिनांक, विश्व में देशांतर विश्व में तिथि या दिनांक निर्धारण करने में उपयोग किया जाता है।
देशांतर रेखाओं की दो अलग अपने बातें बताई हैं। देशांतर रेखाओं में एक तो ग्रीनविच रेखा को प्रधान यामोत्तर या प्रधान मध्यान्ह कहते हैं, जो लंदन की ग्रीनविच रॉयल वेधशाला से गुजर रही है, वहां से पूरे विश्व के समय का निर्धारण किया गया है। तो समय निर्धारण में ग्रीनविच रेखा का विशेष योगदान है, यहीं से पूरे विश्व का समय निर्धारित हुआ है। दूसरा, विश्व में जो दिनांक का निर्धारण है, जिसे पृथ्वी अपने अक्ष पर 24 घंटे में एक चक्र पूरा करती है, यानी 24 घंटे में जो एक दिन होता है, एक दिन का मतलब 24 आवर्स, तो उस 24 घंटे के बाद जो अगली दिनांक है तो उस दिनांक का निर्धारण है वो किससे किया गया है, 180 डिग्री देशांतर। और इसी 180 डिग्री देशांतर को अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा या इंटरनेशनल डेट लाइन कहा गया है। तो यह अपन कहें जीरो डिग्री देशांतर को ग्रीनविच कहते हैं, 180 डिग्री देशांतर को अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा या अंतरराष्ट्रीय दिनांक रेखा के रूप में इसको जाना जाता है। ये देशांतर से संदर्भित उपयोग, इसकी विशेषताएं, इसके बारे में अपन ने चर्चा की है। अब देखिए इसी से संदर्भित अक्षांश और देशांतर दोनों के बारे में एक कॉमन रूप में कुछ जानकारी है, तो आगे देखिए आप। अक्षांश व देशांतर दोनों के बारे में ही कॉमन जानकारी है, जहां से प्रश्नों की प्रकृति क्या होती है वो भी मैं आपके सामने एग्जाम्पल रख रहा हूं। हालांकि अभी देशांतर की बातें यहाँ विशेषताओं के बारे में पूरी हुई हैं। देशांतर से विश्व में समय का निर्धारण किस रूप में होता है, दिनांक का निर्धारण कैसे होता है, उसकी चर्चा अभी अपनी आगे होनी है। देखिए मैं एक प्रश्न के रूप में लिखा, प्रश्न नंबर एक, सही अभिकथन है, या इसको ऐसा भी कह सकते हैं सभी सही अभिव्यक्ति है। आपके सामने मैं चार विकल्प रख रहा हूं, इसे देखें, जो अक्षांश देशांतर की जो बातें हुई है उससे आपकी बातें स्पष्ट हो जाएं। इसमें एक ऑप्शन है बहत्तर डिग्री नॉर्थ, व बयासी डिग्री ईस्ट। ये अक्षांश है, बहत्तर डिग्री यहाँ लिख दिया है पूरे रूप में, पूर्वी उत्तरी अक्षांश व एक सौ बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। दूसरा आपके सामने बी विकल्प है, बानवे डिग्री दक्षिणी अक्षांश व एक सौ अठहत्तर डिग्री पश्चिमी देशांतर। सी 88 डिग्री उत्तरी अक्षांश व एक सौ बहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर। और फोर्थ वाला जो डी है, अट्ठानवे डिग्री उत्तरी अक्षांश व एक सौ बासठ डिग्री पूर्वी देशांतर। बहुत से पेपरों में आपको इस रूप में मिलेंगे प्रश्न जो बिल्कुल सरल स्तर का होता है। देखो, हर एग्जाम में प्रश्नों की प्रकृति तीन प्रकार की होती है। तीन कौन सी प्रकार की? कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो सबसे सरल स्तर के होते हैं और सरल स्तर के प्रश्न से ये अपेक्षा की जाती है परीक्षार्थी से कि वो सरल प्रश्न को गलत ना करे। दूसरा स्तर का वो होता है जो मध्यम स्तर का प्रश्न है, जिसने एक दो बार उसको रिपीट किया है तो अच्छे ढंग से वो याद किया जा सकते हैं। और एक प्रश्न वो होता है कि जो सबसे कठिन स्तर का होता है, तो गहराई के प्रश्न होते हैं। तो सरल स्तर के प्रश्नों के लिए विद्यार्थी से ये अपेक्षा की जाती है कि सरल स्तर का प्रश्न गलत नहीं हो, लेकिन उसकी प्रकृति क्या है तो मैं आपके सामने बिल्कुल सरल स्तर का ही प्रश्न है, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए कि ये पूछना क्या चाह रहा है। देखिए आपके सामने इसमें कह रहा है कि ये कौन सा कथन सही है इसमें। अब इसमें अक्षांश और देशांतर दो ही टर्म दिए हैं, दोनों के बारे में अपन बात कर चुके हैं। प्रथम वीडियो में अक्षांश की बात की थी और आज अपन ने दूसरे वीडियो में देशांतर की बात की है। इसने कहा कि पहले वाले में बहत्तर डिग्री उत्तरी अक्षांश, एक सौ बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। अक्षांश का मान 90 तक हो सकता है, बेहतर सही है, लेकिन देशांतर का मान 180 तक हो सकता है। 180 पूर्व हो सकता है या 180 पश्चिम, इसके बीच में ही हो सकता है। 180 से ज्यादा मान नहीं हो सकता है। इसका मतलब एक सौ बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर कहीं भी नहीं होता है। इसका मतलब ये ऑप्शन है ये गलत है। दूसरे वाले में बानवे डिग्री दक्षिणी अक्षांश, 90 से ज्यादा तो अक्षांश होते ही नहीं है, इसका मतलब यही जो विकल्प है ये गलत है। और 178 डिग्री पश्चिमी देशांतर जो सही है, लेकिन ये अक्षांश की जानकारी इसमें सही नहीं है। ऐसे 88 डिग्री उत्तरी अक्षांश बिल्कुल सही है, 90 से कम है, उत्तरी अक्षांश हो सकते हैं। और एक सौ बहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर यानी 180 से कम है, तो ये भी हो सकता है। इसका मतलब ये कथन सही है। और अंतिम देखिए अट्ठानवे डिग्री, इसका मतलब 90 से ज्यादा अक्षांश का मान नहीं हो सकता, तो फिर ये कथन सही हो गलत हो गया। और एक सौ बासठ डिग्री पूर्वी देशांतर का मान हो सकता है। तो इस तरीके से अक्षांश और देशांतर का मान भी, अक्षांश का मान 90 से अधिक नहीं हो सकता, देशांतर का मान 180 से अधिक नहीं हो सकता। तो इसका आंसर सी आंसर जो सही है। ऐसा प्रश्न आता है कि सही अभिकथन या सही अभिव्यक्ति है। दूसरे प्रकार का क्या प्रश्न आता है देखिए आगे, प्रश्न नंबर दो देखिए, बयासी डिग्री उत्तरी अक्षांश का अक्षांश का प्रतिव्यासत क्या होगा। प्रतिव्यासत का मतलब होता है एंटीपोडल। प्रश्न रखा है कि बयासी डिग्री उत्तरी अक्षांश का प्रतिव्यासत यानी उसका विपरीत उल्टा रूप में क्या होगा। अभी आपको ध्यान रखना है, यहाँ अपन ने जो बात की है वो किसकी बात कर रहे हैं, अपन अक्षांश की बात कर रहे हैं। और यहाँ आपको एक ही बात याद रखनी है, अक्षांश का जो मान है उस मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। जैसे अपने का मान कितना है 82, बयासी डिग्री। लेकिन गोलार्ध कौन सा है, इसमें क्या लिखा है? उत्तरी। इसका मतलब ये उत्तरी गोलार्ध की बात कर रहा है, तो गोलार्ध को चेंज कर देना है। तो बयासी डिग्री उत्तरी अक्षांश है तो इसका विपरीत क्या होगा? मान में परिवर्तन नहीं होगा, मान तो कितना होगा? उतना ही। तो आंसर क्या बनेगा? मान में परिवर्तन नहीं हुआ तो बयासी डिग्री, लेकिन गोलार्ध ये कौन सा था? उत्तरी अक्षांश, उत्तरी गोलार्ध, तो अब इसका क्या हो जाएगा? दक्षिणी अक्षांश। ये इसका आंसर। कहने का मतलब जैसे आपके सामने मैंने ये पृथ्वी बनाई, ये जीरो, और आपके सामने कहा है कि ये बयासी डिग्री नॉर्थ, नॉर्थ Latitude उत्तरी अक्षांश है, तो इसका विपरीत जो पार्ट है ये बयासी डिग्री साउथ दक्षिणी गोलार्ध हो जाएगा, जो आंसर सही होगा। ऐसे मैं आपके सामने ऑप्शन रखूं, 45 डिग्री दक्षिणी अक्षांश का प्रतिव्यासत क्या होगा? तो 45 जो डिग्री है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होना, 45 रहेगा, लेकिन उसका गोलार्ध जैसे दक्षिणी कहा तो क्या बन जाएगा? उत्तरी गोलार्ध। तो 45 डिग्री उत्तरी अक्षांश उसका प्रतिव्यासत या फिर एंटीपोडल होगा। तो अक्षांश में समझ गए होंगे, अक्षांश में मान परिवर्तन नहीं होता है तथा गोलार्ध बदल जाता है। नीचे नोट करके लिख दे इस लाइन को, नोट करके, अक्षांश के प्रतिव्यासत में अक्षांश का मान नहीं बदलता, लेकिन गोलार्ध बदल जाता है। ये आपके सरल रूप में आपको समझने के लिए मैंने इस लाइन को लिखा है। अक्षांश का मान नहीं बदलेगा, उसका गोलार्ध बदल जाएगा। उत्तरी गोलार्ध लिखता है तो दक्षिणी गोलार्ध, यानी उत्तरी अक्षांश है तो दक्षिणी अक्षांश, दक्षिणी अक्षांश है तो उत्तरी अक्षांश हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला प्रश्न एक जो देशांतर के संदर्भित रूप में है, प्रश्न नंबर तीन, पिचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर का प्रतिव्यासत एंटीपोडल क्या होगा? लेकिन इसमें ध्यान रखना, अक्षांश का नियम लागू नहीं होता है। क्यों? अक्षांश पूर्ण वृत्त के रूप में थे, देशांतर अर्धवृत्त के रूप में है, और देशांतर का जो अर्धवृत्त है तो उससे जस्ट अपोजिट वाला पार्ट है, वो आपको ध्यान रखना है और वो 180 के संदर्भ में होता है। देखिए किस रूप में, इसका सरल सा तरीका तो आप इस तरीके से समझ लें, अगर जो भी मान दिया जाए देशांतर का उसको 180 में से घटा लें, जिस भी देशांतर को 180 में से घटाएँ। दूसरा, जो गोलार्ध दे रखा है, जैसे पूर्वी गोलार्ध की बात करते हैं, पूर्वी देशांतर, तो उसको क्या कर दें, पश्चिमी गोलार्ध कर दें। इसका मतलब देशांतर में दोनों परिवर्तन होंगे, मान में भी परिवर्तन होगा और गोलार्ध में भी परिवर्तन होगा। तो लिखना है इसमें उत्तर क्या होगा, देशांतर की मान के मान को 180 डिग्री में से घटाएँ व गोलार्ध बदल दें। यदि इस लाइन को याद कर लिया तो अपने को आसानी से, चाहे वो कोई भी संख्या दे, आसानी उसको परिवर्तन किया जा सकता है। देखिए आप इसमें किस रूप में, जैसे आपके सामने पिचहत्तर, तो इसका क्या आएगा, पहला तो देशांतर के दिए मान को किसमें से घटाएँ, 180, 180 माइनस पिचहत्तर कितना हुआ, 105। पहला तो मान को घटाए। दूसरा चरण क्या था इसमें, घटाएँ, वह गोलार्ध को क्या करना है, बदल दें। इसमें क्या लिखा है, पूर्वी देशांतर, तो यहाँ क्या हो जाएगा, पश्चिमी देशांतर, ये पश्चिमी देश, तो आंसर क्या होगा, 105 डिग्री पश्चिमी देशांतर। ये तो मैंने आपको उत्तर निकालने का तरीका है, फिर भी मैं आपको और इसको सरल ढंग से आपके सामने रखूँ कि किस रूप में आया। तो आप देखिए एक चित्र को, देखिए आप, ये आपके सामने मैंने पृथ्वी बनाया और इसमें ध्रुव वाले भाग को दिखाते हुए जो पोल है, केंद्र है, ये आपके सामने मैंने ध्रुव का, ध्रुव के सामने इस वाले भाग में जैसे आपके सामने ये लाइन खींची, ये ज़ीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा, इधर गया आपके सामने नब्बे डिग्री पूर्वी देशांतर, इधर आए नब्बे डिग्री पश्चिमी देशांतर, और ग्रीनविच से जस्ट अपोजिट जो लाइन गई आपके सामने देखिए इस वाली लाइन को, और इसको कहा 180 डिग्री देशांतर। पूर्व की भी यही लाइन है और पश्चिम की भी यही लाइन है। अब मैं आपके सामने जीरो से 180 पूर्व में है, जीरो से 180 पश्चिम में है, ये पूर्वी देशांतर है। जैसे आपके सामने अभी एग्जाम्पल जो अपना प्रश्न का था, और प्रश्न का एग्जाम्पल में क्या था, अब पिचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर, तो जो अपन कहीं पंद्रह पंद्रह से डिवाइडेशन करें तो पिचहत्तर आएगा। तो आपके सामने देखिए, इसमें मैं आपके सामने रखा इस वाले भाग को, देखिए ये पैंतालीस, पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ, पिचहत्तर, नब्बे, ये एक सौ पाँच, एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पचास, एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ, ये सारे कौन से हैं? पूर्वी देशांतर। ऐसा ही आप देखिए पश्चिम की तरफ भी पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ, पिचहत्तर, नब्बे, एक सौ पाँच, एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पचास और एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ, पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ, पिचहत्तर, एक सौ पाँच, एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पचास।
और ध्रुव वाले पार्ट के ऊपर सभी देशांतर आपस में मिल जाती हैं। ये अपन ने पहले भी देखा है देशांतर रेखाओं की विशेषताओं में भी। अब आपके सामने जो प्रश्न क्या था, प्रश्न में क्या दिया हुआ था, पिचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर, ये प्रश्न था अपना। इस पिचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर का एंटीपोडल प्रतिव्यासत क्या होगा? तो आपके सामने देखिए इसमें, तो जहां पिचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर देखो आप, ये पूरा वाला, तो ये पिचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर, और इस पिचहत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर के जस्ट अपोजिट रूप में देखेंगे तो ये कितने डिग्री है, 105 डिग्री। देखो पिचहत्तर से। इसलिए मैंने कहा था यदि इसको इस चित्र के माध्यम से आपको समझ में आ रहा होगा कि इसका विपरीत क्या है, हालांकि अपने कैलकुलेशन का है कि 180 में से उसको माइनस कर दें। ऐसे मैं आपके सामने उदाहरण रखूं, 120 डिग्री पश्चिमी, सॉरी 120, हाँ ठीक है, 120 डिग्री पश्चिमी देशांतर, 120 डिग्री पश्चिमी देशांतर का प्रतिव्यासत क्या होगा? तो आपके चित्र में ही है 120 डिग्री, ये वाला भाग है पश्चिमी देशांतर। पूर्व की तरफ देखेंगे तो 120 से फिर इधर आए, ये, ये देखो ये कितना है, 60 डिग्री। तो आंसर क्या होगा, 60 डिग्री पूर्वी देशांतर। शायद मेरा मानना है कि आप निश्चित रूप से इस चित्र से समझ गए होंगे देशांतर रेखा का प्रतिव्यासत कैसे ज्ञात होता है। अक्षांश व देशांतर दोनों को मिलाकर भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो अक्षांश में मान में परिवर्तन नहीं करना है, केवल गोलार्ध बदलना है। देशांतर में मान को 180 से घटाएं, साथ में गोलार्ध भी बदल दें, दोनों कार्य किए जाते हैं। ये अपनी बातें थी अक्षांश व देशांतर के संदर्भ में। और अगला अपना जो क्लास होगी, अगली कक्षा, वो देशांतर रेखाओं के आधार पर ग्रीनविच रेखा से विश्व का समय निर्धारण, 180 डिग्री देशांतर जिसको अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के रूप में जानते हैं, उसे विश्व में दिनांक या तिथि का निर्धारण कैसे किया जाता है, उसके बारे में परिचर्चा की जाएगी। और नियमित रूप से अपनी क्लासें लगातार भूगोल विषय के अलग-अलग टॉपिक पे कंटिन्यूस रूप में चलती रहेंगी। आप अपने साथी मित्रों को ज़्यादा से ज़्यादा उन तक सूचना दें और अपना यूट्यूब चैनल है उसको Subscribe कराएं, सभी लोगों तक आसान पहुंच हो, अधिक से अधिक इसका लाभ मिले। जय हिंद।